सो, आज हम देखने वाले शक्करपारे की मेकिंग। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हमें लेना है डेढ़ के जी मैदा, एक सौ पच्चीस ग्राम शक्कर, दस ग्राम जीरा, पंद्रह ग्राम सोडा, बीस ग्राम नमक, पाँच ग्राम इलायची और पाँच ग्राम जायफल को बारीक करके अच्छे से इसको मिक्स करना है। फिर हम लेंगे तेल, तीन सौ एम एल तेल इसमें मिला देंगे। अच्छे से तेल मिलाने के बाद में हम क्वांटिटी अनुसार पानी लेंगे। सो पानी मिक्स कर दिया। अब इसे अच्छे से गूँध लेंगे। ध्यान रखना कि ये ज़्यादा कड़क ना हो, तो सॉफ्टली इसको गूँधना है जब तक कि ये सॉफ्ट इसका डो तैयार ना हो। अच्छे से मिक्स होने के बाद में कुछ इस प्रकार ही इस अभी डो में ये कन्वर्ट हो रहा है। तो लगभग अभी हमारा डो रेडी हो चुका है। तो अभी इसे हमें बेलना है गोल शेप में, तो उसके लिए अच्छा बड़ा प्लेटफॉर्म लीजिए। तो यहाँ पे रोटी के शेप में बेलना चालू हो गया है और ये अच्छे से शेप भी ले रहा है। अब ये आगे की प्रोसेस के लिए रेडी है। तो चलिए आगे की प्रोसेस देखते हैं। अब इसको अच्छे से रख के डायमंड शेप में कट कर देना है। तो सबसे पहले हम सीधी लाइन बना लेंगे और अब एक एक करके डायमंड शेप में काट लेंगे। अब हमने यहाँ पे लिया है डेढ़ के जी तेल। कढ़ाई अच्छे से गर्म हो गई है, तेल भी अच्छे से उबल रहा है। तो ये देखिए, अब हम इसे तेल में डाल देंगे और अच्छे से फ्राई होने देंगे।
तो अभी देखिए अच्छे से कलर भी आने लग गया है और कितने ही सुंदर दिख रहे हैं। तो आपकी पसंद के अनुसार इसका कलर रखिए। तो देखिए यहाँ पे हमने लाइट ब्राउन कलर रखा है। तो अब हम इसे निकाल देंगे। तो देखिए कितने सुंदर दिख रहे हैं और बहुत ही क्रिस्पी बन गई है। तो चलिए अब इसे हम स्टोर करते हैं। तो एक के बाद एक हमारे काफ़ी सारे लॉट निकल रहे थे।
तो यहाँ पे हमारे शक्कर पाड़े रेडी हो गए एंड I hope आपको शक्कर पाड़े की मेकिंग अच्छी लगी होगी। डेफिनेटली आपके काम आएगी। आप भी बनाइए, घर पे ट्राई कीजिए और हाँ, आपको भी अच्छा लगा होगा तो please like, share and subscribe कीजिए। और बहुत सारे ऐसे वीडियो के लिए चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए। Thank you so much for watching my video.